ये है वक्तु मीडिया 17 के तहब एक विशाल चुनावी जनसवा को संबोधित किया इस मौके पर पट्टी कला गाउं के लोगों ने जनाब अब्दुल्ला आजम खान सहाब का तारीखी इस्तक्बाल किया जनाब अब्दुल्ला आजम खान सहाब उत्तर परदेश सरकार के कदावर मंतरी जनाब आजम खान सहाब के सहाबजादे हैं इस विशाल चुनावी जनसवा के और्गनाईजर रहे जनाब मुहम्मद हुसेन सहाब और उनके भाई जनाब अकरम पहलवान सहाब इस विशाल जनसबा को जिनकी निगरानी में आयजित किया गया उन लोगों के नाम है जनाब इसलाम बल्ली सहब सदसे जिला पंचायत जनाब हाजी आबिद हुसें सहब जनाब फहीम पहलवान सहब और मशूर शायर जनाब खालिस सुल्तान पुरी सहब निजामत के फराइज अंजाम दिये एडवोकेट जनाब तकमील एहमद सहब ने आये देखते हैं इस प्रोग्राम का खास वीडियो अब इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं इस प्रोग्राम को थोड़ा सा दूसरी शेकल में शायरा अंदाज में भी ले जाना चाहता हूँ और आपके जाने पहचाने मशुँर शायर जनाब एडवोकेट खालित सुल्तान पुरी से मेरी दर्फास ते हैं कि वो आए और वक्त का ख्याल और थंड का ख्याल रगते हुए मुक्तसर अंदाज में अपने कलाम को पेश करें जनाब खालित सुल्तान पुरी साभ दोस्तों जिस काम के लिए जाना जाता हूँ आपकी बस्ती से मूँ वोई काम दो-चार मिनट में करके अपनी जगा लूँगा और मैं आपसे एक दर्खास करता चलूँ कि देखें लट बहुत बुरी चीज होती है अमर सिंग को जय पिर्दा की लट हुई और मुझे तालियों की लट पड़ गई है तो इसलिए जब मैं बीच में कोई बात कहूं तो आपकी तालिया आनी चाहिए नोट बंदी का दोर चलना है एक मतला एक शेर वहीं से मैं पढ़ता हूं और बहुत कम वक्त में अपनी बात को खत्म करूंगा मतला यूं कहा कि दौाओं के दौाओं के असर को तोड डाला है दौाओं के दौाओं के असर को तोड डाला है मिया इस दर्दे सर में मेरे सर को तोड डाला है और गरीबों पर गरीबी की पड़ी थी मार पहले से और उस पर नोट बंदी ने कमर को तोड डाला है ये चार मिसरे पढ़ता हूँ नोट बंदी का ये फरमान जारी हुआ, अबसे बहुत पहले दिल्ली के बादशा, मुहमद बिन तुगलक ने भी नोट बंदी का एक फरमान जारी किया था, और इतिहास उसे फागन बादशा के नाम से जानता. मैं चार मिस्रे पढ़ता हूं कि तारीखें खुद को तोहराती रहती है भैकु के दम से ये साबित हो पाया और उस तुखलक की याद दिलाती मोदी ने जो तुखलक की तिहास में पागल कहलाया दोस्तों एक नजम की बड़ी शिद्दत से फरमाईश कीती हुसेन भाई ने लात बड़े भाई जनाब इसलाम बल्ली साब का भी हुक्म था कि मैं वो नजम हादिर करूँ और मैं उस नजम को हादिर करना चाहता हूँ देखिए अब्दुल्ला भाई अपने इंटर्व्यू में विजी हैं उनके इंटर्व्यू चलने दीजे हम और आप अपना काम करते हैं मैं उस जगा पे रखके कि अगर अब्दुल्ला आजम साहब शायर होते तो वो आपसे इस वक इस जगा पर क्या कहते मैं चार-चार मिस्रे पढ़ता हूँ कि मुखालिफ आंदियों के सामने जुगने न देना सर मुखालिफ आंदियों के सामने जुगने न देना सर तुमारे सारे दुख लेने को मैं तयार बैटा हूँ टिकेट पाना भला क्या है जहां से चाहूं मिल जाता टिकेट पाना भला क्या है जहां से चाहूं मिल जाता मगर है स्वार वालो तुम पे दिल को हार बैठाओं टिकेट पाना भला क्या है जहां से चाहूं मिल जाता मगर है स्वार वालो तुम पे दिल को हार बैठाओं मेरे हाथों को ताकत दो मुझे इतनी महबत दो मेरे हाथों को ताकत दो मुझे इतनी महबत दो तुमारी आँख में काजल मैं अपने प्यार का भर दूँ मेरी गहरत ये कहती है कि मैं खुद अपनी हस्ती को तुम्हें जालिम के बंजों से बचाने में फना कर दूँ कि मेरे हाथों को ताकत दो मुझे इतनी मुहबत दो तुम्हारी आँख में काजल में अपने प्यार का भर दूँ मेरी गैरत ये कहती है कि मैं खुद अपनी हस्ती को तुम्हें जालिम के बंजों से बचाने में फना कर दूँ फिर इसके बाद तुम जानो, तुम ही पर फैसला छोड़ाओ जोरदार तालियों के साथ इस बात की आप ताहित करें कि आप यकिनन अब्दुल्ला आजम खान साब कुछ चाहते हैं आप उनसे बेपना मुबबत करते हैं और आप मुस्तख्पिल का इमेले उनने देखना चाहते हैं तो एक बाद जोरदार तालियों के साथ इस बात की ताहित करें आप आईए अगर आप चाहते हैं कि हम आपके सियासी जलसे कवर करें तो हमसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं इसके अलावा अगर आप कहीं मुशायरा करा रहे हैं तो मुशायरे की कवरिज कराना चाते हैं तो वो भी हम कवर करते ही हैं जी हाँ हमारी वेबसाइट है मुशायरालाइब.com हमारा वाटसेप और कॉंटेक नमर है ट्रिपल लाइन 7640286 मुझे इजाज़त दीजिए शफीक खान वक्त मीडिया के लिए